डिटेंशन कैंप के बारे में बताइए, इसके बारे में बहुत गलतफहमी आ रही है।
ऐसा है, आप स्मिता जी इतनी जागरूक पत्रकार है, देश की जानी मानी पत्रकार है, आप भी स्वयं एक बार CAA को पढ़ लेती, इसके रूल्स को पढ़ लेती तो मालूम पड़ता इसमें डिटेंशन कोई कैंप की प्रोविजन ही नहीं।
जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं, अगर उनको उनके पास कोई दस्तावेज नहीं है, उन्हें क, उन्हें वापस अपने देश भेजने से पहले आ, उन्हें डिटेंशन कैंप में रखा जाता है। ये आपने डिटेंशन एरिया में, जेल में नहीं डाल सकते, ये आपने 2019 में मुझे समझाया था एक इंटरव्यू में। CAA में डिटेंशन कैंप नहीं है, इसी को लेकर आ, मैं सवाल पूछ रही हूँ कि अगर CAA के तहत वो लोग नहीं आते तो वो कहाँ जाएंगे, क्या होगा उनका?
नहीं, उनकी व्यवस्था होगी ना।
हम्म
सौ लोगों का प्रॉब्लम है तो उसमें से पचासी का तो अभी क्लियर हो रहा है, बाकी का आगे सोचेंगे।
हम्म तो कितने लोग होंगे आपके हिसाब से, लाखों में, करोड़ों में, हजारों में, कैसे कितने लोग हैं ये?
देखिए, ढेर सारे लोग हैं, इसकी कोई गिनती नहीं है। वो जब एप्लीकेशन आएगी, और बहुत सारे लोग ये जो मिस कैंपेन चल रहा है, अपप्रचार चल रहा है, इसके कारण कारण शायद एप्लीकेशन करते हुए भी डरेंगे।
हम्म हम्म
मैं सबको आश्वस्त करना चाहता हूं, आप यहां पर अप्लाई कर दीजिए, नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट पर भरोसा रखिए, आपको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से सिटीजनशिप दी जाएगी। आपका अवैध तरीके से भारत में आना इस शरणार्थी के रूप में आपको स्वीकृति ये कानून दे रहा है, इसका कोई क्रिमिनल केस आप पर होगा नहीं और आपकी भारत में की हुई सारी एक्टिविटी को भी वैधता प्रदान की जाएगी।
क्या उन
तो किसी को डरने की जरूरत नहीं है,
उनके पास एक्स्ट्रा राइट्स होंगे या इक्वल राइट्स होंगे या कम राइट्स होंगे?
इक्वल राइट होंगे, वो भारत के नागरिक माने जाएंगे, मेरा और आपके जितना ही अधिकार उनका होगा।
अ, एक और बात थी, वो एक तो गलतफहमी, अपप्रचार कहिए या जो भी है, या कंफ्यूजन ही कहिए कि असम में CAA लागू होगा या नहीं होगा, और nrc और CAA ये इनका क्रॉसिंग है कि नहीं, इंटर डिसिप्लिनरी।
देखिए, असम में जो nrc की ऑर्डर हुए वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, इसका CAA से कोई लेन देन नहीं है।
हम्म हम्म
आसाम नहीं, देश के हर हिस्से में CAA लागू होगा। सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के राज्य जहां पर दो प्रकार के विशेषाधिकार उनको दिए गए हैं, वो विशेषाधिकार के तहत जो राज्य आते हैं उनको ही CAA नहीं होगा।
हम्म
एक इनर लाइन परमिट का प्रोविजन है और संविधान की छठी अनुसूची में शामिल जनजातीय क्षेत्र है, सिक्स शेड्यूल
हाँ। हाँ, वो जो सिक्स शेड्यूल, जो सिक्स शेड्यूल में वो असम के कुछ, सॉरी जम्मू कश्मीर के कुछ इलाके, राजस्थान के कुछ इलाके, हिमाचल के कुछ इलाके आते हैं उसमें, तो हाँ हाँ, पर लोग नहीं जानते ना, क्योंकि कुछ साल वो यहाँ हैं, कुछ साल, और जो ट्राइबल इलाके हैं उनका जो कॉम्पोजिशन है वो बदलेगा नहीं CAA की वजह से।
नहीं, वहां वहां नहीं लागू होगा, बाकी सब जगह लागू हो जाएगा। जरा भी नहीं बदलेगा।
हाँ।
ट्राइबल कॉम्पोजिशन और उनके अधिकार को हम जरा भी डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं। हाँ। हमने एक्ट में ही प्रोविजन कर दिया है कि जहां पर भी इनर लाइन परमिट है और जहां संविधान की छठी सूची में जो क्षेत्र शामिल किए गए हैं, इन पर वहां पर CAA नहीं लागू होगा और वहां के एड्रेस वाला एप्लीकेशन भी ऐप में अपलोड ही नहीं होता है, तो लागू होने का सवाल ही नहीं आता है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और एक्ट में ही प्रोविजन है, मगर हमने एप्लीकेशन में भी वो एरिया को एक्सक्लूड कर दिया है। कोई अप्लाई करेगा भी वो वहां से तो नहीं, ऐप ही नहीं खुलेगा,
पर वो कहीं और जाके अप्लाई कर सकता है ना?
तो वो भारत के नागरिक तो बन ही सकते हैं।
हाँ, अच्छा, ओके। अ,
वो, वो संविधान की छठी अनुसूची में सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, इनर लाइन परमिट से सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, वो भारत के नागरिक बन ही सकते हैं।
आपने कहा हर जगह लागू होगा। केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, इन तीनों राज्यों ने कहा है कि हम यहाँ पर लागू नहीं होने देंगे। क्या उनके पास ये अधिकार है कि वो लागू नहीं करने देंगे?
वो भी समझ रहे हैं कि उनको अधिकार नहीं है। हमारे संविधान के अनुच्छेद 11 में संसद ने नागरिकता के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल भारत की संसद को दिया गया है।
हम्म,
एक केंद्र का विषय है, केंद्र और राज्यों का साझा विषय नहीं है।
हम्म, हम्म।
तो नागरिकता के बारे में कानून और कानून का इंप्लीमेंटेशन, वो दोनों हमारे संविधान की 246 बटा एक अनुच्छेद के माध्यम से इसको शेड्यूल 7 में डाला गया है, जो केंद्र की इसकी तमाम शक्तियां केंद्र को दी गई है।
पर जैसे वेरिफिकेशन वगैरह है, पूरा जो ग्राउंड पे तो चेकिंग होगी ना, वो सब तो स्टेट गवर्नमेंट ही करेंगे, सिर्फ पोर्टल के थ्रू,
नहीं, क्या वेरीफाई करना है? वो, वो तो इंटरव्यू में लेकर आएंगे कि मैं बांग्लादेश से आया हूं, देखिए मेरा पुराना डॉक्यूमेंट है।
और वो राज्य में नहीं होगा इंटरव्यू।
इंटरव्यू राज्य में भी हो सकता है, भारत सरकार करेगी।
तो कोऑपरेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि ये करना ही होगा।
मैं मानता हूं चुनाव के बाद सब कोऑपरेट करेंगे। ये पॉलिटिक्स के लिए गलत प्रचार कर रहे हैं, एपीसमेंट की पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
और क्या यहाँ मतलब बांग्ला बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के जो शरणार्थी हैं, क्या वो तमिलनाडु में गए हैं वहां पर? मतलब स्टालिन इन, इसको इतना बड़ा इशू बना दे।
भाई मैं कोई पॉसिबिलिटी छोड़ना नहीं चाहता, एक भी है तो उसको नागरिकता दे।
हाँ।